बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज cooking channel lucknow में mix vegetable बनेगी। बहुत ही उम्दा, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब होती है ये। बिल्कुल हलवाई स्टाइल बनेगी ये। आप लोग भी खाएंगे तो पता नहीं चलेगा कि आपने ये घर में बनाई है, लगेगा हलवाई से लेकर के आए हैं। बहुत मज़ेदार बनती है। आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा और बताइएगा कमेंट बॉक्स में लेकर के कि आपकी रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगे तो लाइक करें, share करें, चैनल को subscribe ज़रूर करें, उससे आपको और भी अच्छी से अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी। और bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें, उससे आपको हर नई वीडियो का मैसेज सबसे पहले पहुंचेगा। तो व्यूअर्स, आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही आसानी से और बहुत मज़ेदार बनकर तैयार होती है ये रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं mix veg. तो इसके लिए हमने दो मीडियम साइज़ के आलू इस तरह से कट कर लिए हैं और दो तीन ये गाजर ले लिए हैं, इसे भी इस तरह से काट लिया है गोल छोटी छोटी। और ये मटर ले ली है एक कटोरी से कम, और सेम ले ली है पाँच छः सेम है ये। और हरी प्याज ले ली थी, गोभी ली है, और ये टमाटर छोटे साइज़ का काट लिया है, हरा धनिया बारीक काट लिया, और ये बड़े साइज़ की प्याज चॉप कर लिए बारीक बारीक। और ये मसाले हैं, इसे भी बताते हैं भी। ये देखिए तेल भी गर्म हो रहा है। अब मसाले बता देते हैं क्या क्या लिया हमने। ये ज़ीरा पाउडर है आधा चम्मच से कम, और आधा चम्मच से कम गरम मसाला पाउडर है, और ये चाट मसाला आधा चम्मच, और ये लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, और एक चम्मच धनिया पाउडर, और नमक टेस्ट के हिसाब से आधा चम्मच से ज़्यादा, कसूरी मेथी एक चम्मच, हरी मिर्च चार पाँच कटी हुई बारीक, और कश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच। और ये तेल गर्म हो गया। अब हम इसमें सबसे पहले आलू डालेंगे। इसको फ्राई करना है हमें आलू को सबसे पहले, क्योंकि आलू को गलने में देर लगती है, तो सबसे पहले आलू डाल देंगे। और ये फुल फ्लेम पर हम इसको फ्राई करेंगे और दो ढाई मिनट इसको हम फ्राई करते रहेंगे, फिर बाद दूसरी सब्ज़ी डालेंगे हम इसमें। तो ये इस तरह से फ्राई हो जाएगी। अब इसमें ये गाजर डाल देंगे, क्योंकि आलू सबसे पहले इसलिए डाला है ताकि उसको गलने में सबसे ज़्यादा टाइम लगेगा, बाकी चीज़ें तो इतना नहीं टाइम लगेगा। अब ये दो मिनट गाजर भी हो जाएगी फ्राई। अब ये गोभी डाल देंगे, इसको भी दो ढाई मिनट करेंगे फ्राई करना है इससे अच्छी तरह से। और ये फ्राई करने में सारी सब्जियां अच्छी तरह से गल जाएंगी। और ये सेम डाल देंगे, ये आधी कटोरी सेम काट करके ली थी हमने, वो डाल देंगे। इसे भी फ्राई करेंगे, इसे एक डेढ़ मिनट करेंगे बस, खाली बस एक या डेढ़ मिनट बहुत रहेगा इसके लिए। और अब ये मटर डाल देंगे, ये भी एक मिनट करेंगे बस फ्राई। फुल फ्लेम ही रखना है इसे, फ्लेम स्लो नहीं करना है।
ये इस तरह से हाई फ्लेम पर हमारी सारी सब्ज़ियाँ फ्राई हो चुकी हैं। अब इस तरह से ये निकाल लेंगे छान के, इसमें से तेल निकाल देंगे बिल्कुल और ये एक बाउल में निकाल लेंगे सारी सब्ज़ी। और सब्ज़ियाँ निकाल करके हम ये तेल जो इसमें से ये कम कर देंगे कढ़ाई में से। बस जितना हमें मसाला भूनने के लिए तेल चाहिए बस उतना रखेंगे, बाकी एक्स्ट्रा तेल हम इसमें से निकाल देंगे कढ़ाई में से। और अभी हमने ये खड़े मसाले लिए एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, तीन लौंग और आधा चम्मच ज़ीरा, साबुत ज़ीरा ये। इसे भून लेंगे। अभी ये बड़े साइज़ का प्याज जो हमने बारीक चॉप किया हुआ वो डाल देंगे। अब इसको फ्राई करेंगे। बहुत डार्क नहीं करना है प्याज को, बस गोल्डन लाइट ब्राउन हो जाए उतना ही रखना है हमें इसे, ताकि अच्छा सा कलर आना चाहिए। और इस चम्मच से हमने दो चम्मच तेल लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे तेल, क्योंकि फ्राई हमने वैसे ही पहले किया हुआ है तेल में, तो इसलिए ज़्यादा हो जाएगा तेल। ये देखिए इस तरह से फ्राई हो रही है और फ्राई हो चुकी है देखिए इस तरह से। अब ये अब इसमें हम ये लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे एक चम्मच भर के। अब इसको भी फ्राई कर लेंगे और ये बहुत मज़ेदार बनकर तैयार होती है सब्ज़ी, आप लोग भी इसे ज़रूर बनाइएगा। और ये अब मसाले डाल देंगे सूखे, इसको भी भून लेंगे, ये मिक्स कर लेंगे इसे अच्छी तरह से। और अब कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे इसमें, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के दो तीन बार इसे अच्छी तरह से मसालों को सारे भून लेंगे, ताकि मसालों में कच्चापन बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, क्योंकि बाद में तो हमें पकाना नहीं है सब्ज़ी में। सब्ज़ियाँ पहले से गली हुई हैं सारी वो फ्राई करने में। इस तरह से दो तीन बार डाल के पानी थोड़ा थोड़ा सा मसाला भून लेंगे हम अच्छी तरह से। ये भुन गया मसाला, अब इसमें ये टमाटर डाल देंगे, इसको भी भून लेंगे टमाटर को भी। ये टमाटर भुन जाएगा, फिर इसमें हम टमाटो प्यूरी डाल देंगे एक चम्मच भर के। और अगर टमाटो प्यूरी आपके पास नहीं है तो आप एक मीडियम साइज़ का टमाटर पीस करके डाल दिएगा ग्राइंड करके। और इसमें ये लगा हुआ है थोड़ा सा, हमने ये पानी डाल करके ये भी निकाल लिया और हम भून लेंगे अच्छी तरह से इसे। ये देखिए इस तरह से भून लिया हमने, ये सारा मसाला भुन गया। अब ये हरी मिर्च और कसूरी मेथी ये भी डाल देंगे। बहुत ही चटपटी और मज़ेदार तैयार हो रही है, बहुत खुशबू आ रही है इसमें, बहुत उम्दा, बहुत ज़बरदस्त तैयार हुई है mix veg. ये देखिए मसाला भुन गया अच्छी तरह से। अब इसमें हम जो फ्राई की हुई हमने सब्जियां हैं वो डाल देंगे इसमें।
क्योंकि मसाला हमने पानी डाल डाल करके बहुत अच्छी तरह से भून लिया है, इसमें कच्चापन बिल्कुल भी नहीं है। अब ज़्यादा देर तो हमें पकाना नहीं है सब्जियों को। ये देखिए इसमें डाल देंगे, मिक्स करेंगे और मिक्स करके ज़रा सा पानी डाल करके हम इसे दो मिनट पकाएंगे ताकि मसाला जो है सब्जियों में आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। बस इतना पकाना है हमें। और नमक तो हमने पहले ही डाल लिया था, इसमें अब डालने की ज़रूरत नहीं। ये देखिए आलू भी गल गए अच्छी तरह से, दिखाते हैं आपको। फ्राई होने में ही ये आलू इस तरह से देखिए कितना गला हुआ है। तो इसको और पकाएंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा ये, इसलिए अब और नहीं पकाना है इसको। बस थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि एक दो मिनट अच्छे से पका लें इसको, ताकि मसाला मिक्स हो जाए सब सब्जियों में। और बहुत उम्दा तैयार होती है ये सब्ज़ी। आप लोग भी इसे ज़रूर बनाइएगा और बिल्कुल इसी तरह से फॉलो करते हुए बनाइएगा, तभी आपको इसका टेस्ट पता चलेगा। और अब इसमें ये आखिर में हरी प्याज डाल देंगे। सिर्फ हरी प्याज डालिए, सफ़ेद वाला हिस्सा नहीं डाला इसमें, यानी वाइट पार्ट नहीं डाला है, ग्रीन पार्ट डाला है। और ये अब अदरक डाल देंगे, क्रश की हुई अदरक है ये। हरा धनिया भी थो, थोड़ा सा डाल देंगे और थोड़ा बाद में डालेंगे हरा धनिया ऊपर से, उसके लिए बचा लिया हमने। ये देखिए सही तैयार हो गई हमारी सब्ज़ी। अब इसे डिश आउट करके आपको दिखाते हैं। बहुत मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी तैयार हुई है ये और बहुत ही खुशबू ज़बरदस्त। आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा, बहुत मज़ेदार। ये सर्दियों में तो बहुत अच्छी लगती है सब्ज़ी और ख़ास सब्ज़ी है तो ये ये सर्दियों की तो। अब इसे ऊपर से नहीं हरा धनिया डाल दिया। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है, देखने में इतनी अच्छी और खाने में तो बहुत ही उम्दा है। तो आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा व्यूअर्स, बनाने में कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसानी से बन जाती है। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, share करें, चैनल को subscribe ज़रूर करें, उससे आपको और भी अच्छी से अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी। और bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें, उससे आपको हर नई वीडियो का मैसेज सबसे पहले पहुंचेगा। तो व्यूअर्स अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी एक नई recipe के साथ। आप लोग खुश रहें, खैरियत से रहें, मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। Assalamualaikum।